हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका DataFlair वेब प्रोग्रामिंग के इस फ्री कोर्स में, जहां बात करने वाले हैं आज हम how to use HTML with VS Code. कि अभी तक हमने नोटपैड में एचटीएमएल के कोड को रन करके देखा है, राइट। लेकिन जैसे मैंने आपको बोला था, there are different editors are available जो कि हम यूज कर सकते हैं एचटीएमएल पेजेस के लिए। तो चलिए बात करते हैं आज कि how to use VS Code. आपने VS Code I hope install कर लिया है, और अगर आपने VS Code install नहीं किया है तो आप प्लीज मेरा VS Code इंस्टॉलेशन वाला वीडियो देखिए, जहां पर मैंने VS Code के इंस्टॉलेशन के बारे में आपको बताया था कि कैसे आपको VS Code को इंस्टॉल करना है। ओके, तो चलिए आज हम बात करते हैं कि कैसे हम VS Code को यूज करेंगे एचटीएमएल के लिए। पर सबसे पहले आप एक काम करिए, अपना एक फोल्डर क्रिएट कर लीजिए जहां पर हम एचटीएमएल के सारे अपने पेजेस रखने वाले हैं। तो जैसे मान लो मैंने यहाँ पर अपना फोल्डर क्रिएट किया माय वेब पेज के नाम से, है ना, जो भी आपको फोल्डर का नाम रखना है। ई ड्राइव में मैंने अपना एक फोल्डर क्रिएट किया है माय वेब पेज के नाम से, एंड इनसाइड दिस फोल्डर मैं अपने सारे एचटीएमएल पेजेस को रखने वाला हूं। ओके, और सीएसएस भी हम VS Code के साथ ही पढ़ेंगे, तो इसीलिए वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि मैं आपको सीएसएस भी पूरा जो कंप्लीट हम पढ़ने वाले हैं वो VS Code के साथ ही पढ़ने वाले हैं। ओके, तो स्टेप वन, हमने अपना फोल्डर क्रिएट कर लिया। Now open your VS Code. अब आप देखिए, हमने VS Code को अगर आप जानते हैं थोड़ा बहुत भी, तो VS Code actually common editor है जिसको हम C प्रोग्रामिंग के लिए, जावा प्रोग्रामिंग के लिए, पाइथन प्रोग्रामिंग के लिए, मतलब it's a combined combination of all this thing. तो यहां पर हमें सबसे पहले VS Code में इंस्टॉल इंस्टॉल करना होता है एक्सटेंशन को, कि आप जो भी पेज बना रहे हैं आप उसको कहां पे ओपन करना चाह रहे हैं, राइट। अगर ये सी के प्रोग्राम होते हैं तो शायद हम सी के एक्सटेंशन को सेव करते हैं, लेकिन हम जो प्रोग्राम बनाने वाले हैं उसको हमें ओपन करना है ब्राउजर पे। तो स्टेप वन पे आके आपको क्या करना है, इस एक्सटेंशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहां पर you have to use open in, sorry you have to type open in browser. तो ये जो ऑप्शन आ रहा है ओपन इन ब्राउजर, इसको आपको इंस्टॉल करना है। ये मेरे सिस्टम पे ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, यहां पर आपको एक बटन मिलेगा इंस्टॉल का, just click on that install button और ये जो ओपन इन ब्राउजर है ये आपकी मशीन पे इंस्टॉल हो जाएगा। मतलब हम अपने एचटीएमएल पेज को ब्राउजर पे रन करके देखना चाह रहे हैं। ओके, और यदि आप चाहें तो डिफॉल्ट ब्राउजर भी एक ऑप्शन आता है, you can also install that open in default browser, open in default browser. तो you can also install this, ये जो ऑप्शन आ रहा है open in browser, open in default browser. Okay, तो यहां पर आपने सिंपली आप तो ओपन इन ब्राउजर को इंस्टॉल कर लीजिए। ओके, तो ओपन इन ब्राउजर को इंस्टॉल करने के बाद now you have to go to this open folder, है ना, यहां से हमें जाना है ओपन फोल्डर में, और वो जो फोल्डर अभी हम क्रिएट करके आए हैं कहां पे, ई ड्राइव में, क्या नाम दिया था हमने, my web page. Just select this folder. तो अब आपके जितने भी एचटीएमएल पेजेस होंगे वो सारे इसी फोल्डर में हम रखने वाले हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पर एक नया पेज ओपन करना है। मैं पेज का नाम रख रहा हूं इंडेक्स। जनरली आप समझिए कोई भी वेबसाइट जब बनती है तो उसका जो सबसे फ्रंट पेज होता है, जो होम पेज होता है, वो बाय डिफॉल्ट इंडेक्स के नाम से सेव होता है। तो यहां पर नॉट कंपलसरी कि आप पेज का नाम इंडेक्स रखें, आप होम पेज रख सकते हैं, आप माय पेज रख सकते हैं, लेकिन मैंने इसका नाम रखा है index dot H T M L. And see this one. After this ये आपके पास ऑप्शन आ जाएगा एचटीएमएल का। और जैसे हम बात करते हैं VS Code is an smart window, तो यहां पर आपको सिलेक्शन हेल्प मिलेगी। ये मैंने लिखा एचटीएमएल, सो ऑटोमेटिकली उसने एचटीएमएल टैग को क्लोज कर दिया। ये हमने लिखा head tag, so it automatically close this head tag. ठीक है, तो यहाँ चीजें थोड़ी सी आसान हो जाएंगी हमारे लिए। टाइटल हमने लिख दिया this is my first page in VS Code, suppose ये आपने टाइटल लिख दिया। ओके, एंड देन आफ्टर यहां पर हमने सपोज एक कोई टैग यूज कर लिया, फॉन्ट मैंने लिख दिया centre tag, inside this centre हम लोगों ने यूज कर लिया फॉन्ट टैग को। मतलब एचटीएमएल के टैग हमने पढ़े हैं, केवल आपको VS Code में उनको कैसे यूज करना है। फॉन्ट टैग के बीच हमने लिख दिया suppose welcome in HTML VS Code, suppose with VS Code, कोई भी एक मैसेज हमें देना है। अब ये मेरा पेज सपोज रेडी है and I want to run this page. तो इस पेज को कहां रन करना है? So don't go for this run code. ठीक है, यहां पर आपको जाना है ओपन इन डिफॉल्ट ब्राउजर पे, इसका शॉर्टकट है ऑल्ट बी। ओके, तो रन कोड नहीं करना है because we don't want to run this code, क्योंकि ये कोई कंपाइल्ड कोड नहीं है, इसको हमें कंपाइल करके रन करना है। It's an HTML code. मुझे इसका रिजल्ट देखना है, तो इसका रिजल्ट हमें कहां मिलेगा? ओपन इन डिफॉल्ट ब्राउजर पे। तो just click on this open in default browser and you will find, see this one, welcome in HTML VS Code. तो एक मिनट, इसका हम फॉन्ट टैग तो हमने यूज किया है, लेकिन फॉन्ट में colour equal to red suppose, और साइज हमने बता दिया suppose 10। Okay, and now I will run this and see this, welcome in HTML with VS Code. So this is how you can run the HTML. अगर आपको नया पेज बनाना है, अगेन गो टू दिस, यहां पर मैंने नाम रख दिया सपोज होम पेज, ठीक है, होम डॉट एच टी एम एल। तो ये आपका फिर से एचटीएमएल पेज ओपन हो गया, राइट। और आप एक चीज फिर से समझिए कि मैं अभी आपको जो सीएसएस के कॉन्सेप्ट बताने वाला हूं, अभी जस्ट हम CSS cascading style, style sheet start करने वाले हैं and I am going to use VS Code for CSS। मतलब सीएसएस को हम VS Code के साथ पढ़ेंगे। तो be ready with VS Code. अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया है VS Code तो please refer my installation video जो मैंने VS Code के इंस्टॉलेशन के लिए बनाया है। तो VS Code को इंस्टॉल कर लीजिए और एचटीएमएल के लिए रेडी कर लीजिए अपने VS Code को। और अब आगे हम एचटीएमएल और सीएसएस के कॉम्बिनेशन पैकेज को पढ़ने वाले हैं कि what is the impact of CSS in HTML, कि जब आप एचटीएमएल के साथ सीएसएस को यूज करेंगे तो आपके पेज का लुक एंड फील पे क्या इंपैक्ट आएगा, राइट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में विद सीएसएस कोड। तो be ready with VS Code, और यदि वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और बने रहिए इस कोर्स के साथ। अभी आगे बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हम पढ़ने वाले हैं। Till then take care, bye bye.